नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, आज सबसे बड़ा कमाल हो चुका है और भारत के वो आलोचक जो पिछले 12 महीनों से हमारे पीछे पड़े हुए थे, उनका भी मुँह बंद हो चुका है। और आज मैं आप सभी लोगों से भी कहूँगा कि इस वीडियो को प्लीज ज्यादा से ज्यादा शेयर भी कीजिएगा। तो दोस्तों, मामला कुछ ऐसा है कि आप सभी लोग जानते हैं कि World Bank दुनिया भर की तमाम देशों की अर्थव्यवस्थाओं के आंकड़े हर साल जारी करता है। साथ ही ये भी प्रिडिक्शन करता है कि आने वाले सालों में तमाम देशों की अर्थव्यवस्थाएँ कैसा परफॉर्मेंस करेंगी, किसकी अर्थव्यवस्था प्लस में जाएगी, कौन सी अर्थव्यवस्था गिरेगी। इस साल के जनवरी महीने में भी World Bank ने ऐसा ही किया था। सभी देशों की अर्थव्यवस्थाओं के बारे में बताया था कि किसकी अर्थव्यवस्था किस रफ्तार से आगे बढ़ेगी। साथ ही ये भी कहा था कि भारत की अर्थव्यवस्था दुनिया में सबसे तेज गति से आगे बढ़ेगी। लेकिन अब होता यह है कि World Bank की रिपोर्ट के कुछ महीनों बाद ही रूस यूक्रेन का युद्ध शुरू हो जाता है। दुनिया भर में कच्चे तेल के दाम बढ़ने शुरू हो जाते हैं, दुनिया भर में महँगाई बढ़ना शुरू हो जाती है। अमेरिका, जर्मनी जैसे देशों में 80 साल का रिकॉर्ड टूट जाता है महँगाई के मामले में। और इसीलिए World Bank ने इस साल की शुरुआत से ही हर दो से लेकर तीन महीनों के बाद अपनी प्रिडिक्शन को और अपनी रिपोर्ट को अपडेट करना शुरू कर दिया। और इस रिपोर्ट में तमाम देशों की अर्थव्यवस्थाओं को घटाया गया। साथ ही ये भी बताया गया कि भारत की रफ्तार भी कम होगी। उसके कुछ महीनों बाद नई रिपोर्ट आई जिसमें बताया गया कि भारत की रफ्तार और कम होगी। इतना ही नहीं, उससे कुछ महीने पहले World Bank ने आखिरी अपडेटेड रिपोर्ट जारी करी थी जिसमें बताया था कि इस साल की शुरुआत में भारत की रफ्तार करीबन 9 परसेंट रहती, लेकिन रूस यूक्रेन युद्ध की वजह से भारत पर भी असर पड़ा और अब भारत की रफ्तार मात्र 6.6 परसेंट के हिसाब से ही बढ़ेगी। और कहा यह जा रहा था कि आने वाले समय में World Bank इसे दोबारा फिर से रिवाइज करेगा और भारत की रफ्तार और घटाई जाएगी। और जैसे ही यह ऐलान हुआ, उसके तुरंत बाद दुनिया भर के तमाम लोग भारत पर तो चढ़ ही गए, साथ ही खुद भारत के लोगों ने भी भारतीय अर्थव्यवस्था को घेरना शुरू कर दिया। यह कहा कि भारतीय अर्थव्यवस्था बर्बादी की कगार पर खड़ी है, भारत का रुपया गिर रहा है, भारत का विदेशी मुद्रा भंडार गिर रहा है, भारत की जीडीपी गिर रही है और हम बर्बाद हो रहे हैं। इस तरीके की बातें खूब फैलाई गई। लेकिन अब से कुछ घंटे पहले ही World Bank ने अपनी अपडेटेड रिपोर्ट जारी कर दी है और उसने पूरी दुनिया को हैरान कर दिया है, क्योंकि दुनिया की तमाम अर्थव्यवस्थाओं को इस रिपोर्ट में गिरता दिखाया गया है। सबके लिए जो World Bank ने प्रेडिक्शन करी थी उसमें कटौती की गई है। और हैरानी की बात यह है कि भारत की जीडीपी रफ्तार में बढ़ोतरी कर दी गई है। अब से कुछ महीने पहले World Bank ने बताया था कि भारत की रफ्तार साढ़े छह परसेंट के हिसाब से बढ़ेगी, लेकिन आज की रिपोर्ट में बताया है कि भारत ने पिछले कुछ महीनों में जबरदस्त परफॉर्मेंस दी है और उसी के बलबूते में भारतीय अर्थव्यवस्था अब साढ़े छह परसेंट से बढ़कर करीबन छह दशमलव नौ परसेंट यानी कि लगभग सात परसेंट की रफ्तार से बढ़ेगी और दुनिया में जितनी भी मेजर इकोनॉमी है, ये उनमें सबसे फास्टेस्ट है और भारत की रफ्तार किसी से पकड़ी नहीं जा रही, क्योंकि चाहे आप अमेरिका ले लो, जर्मनी ले लो, चीन ले लो, जापान ले लो या फिर ब्रिटेन ले लो, सभी देशों की अर्थव्यवस्था एक से लेकर दो परसेंट के अल्ले पल्ले घूम रही है। और यहाँ तक कि कुछ देशों की तो माइनस में भी जा रही है और भारत प्लस सेवन की ज़बरदस्त रैपिड रफ्तार से आगे बढ़ रहा है। और देखिए, बात सिर्फ़ रफ्तार की नहीं है, स्क्रीन पर आप देखिए, World Bank ने यह भी कहा है कि जो भारत की अर्थव्यवस्था है वो पिछले दस सालों में सबसे ज़्यादा रेजिलिएंट हो चुकी है। मतलब कि इतनी ज़्यादा लचीली हो चुकी है कि ये हर परिस्थिति के हिसाब से अपने आप को ढाल लेती है। और इसीलिए तो आप देखिए कि कहीं पर युद्ध हो रहा है दुनिया में, कहीं पर इन्फ्लेशन 80-80 साल का रिकॉर्ड तोड़ रहा है, महँगाई आसमान छू रही है, देशों की अर्थव्यवस्थाएँ क्रैश कर रही हैं, कई देश कोलैप्स हो चुके हैं, बैंकरप्ट हो चुके हैं, कहीं पर प्रदर्शन हो रहे हैं, कई देशों के बीच में डिप्लोमेटिक वॉर छिड़ी है, कहीं पर लॉकडाउन लगा है, सप्लाई चेन में इतनी दिक्कतें हैं, उसके बावजूद भारत सात परसेंट की रैपिड रफ्तार से आगे बढ़ रहा है। यह दिखाता है कि भारतीय अर्थव्यवस्था पिछले दस सालों में कितनी ज्यादा सशक्त और रेजिलिएंट हो चुकी है। हालाँकि पूरी रिपोर्ट पर आपका क्या मानना है कमेंट करके जरूर बताएगा। Thank you very much for watching video.